हेलो एवरीवन, कैसे हो आप? होप you are better. और आज हम कर रहे हैं क्लास एट की हिंदी वसंत भाग तीन का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है लाख की चूड़ियाँ। इसके एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स हम करेंगे। तो हमारे पास जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो ये है, इस कहानी में लेखक कौन है? यानी कि जो ये हमारी लाख की चूड़ियाँ कहानी है, इसके लेखक कौन है? तो इस कहानी के लेखक हैं कामतानाथ जी। तो इस कहानी के लेखक कामतानाथ जी हैं। रज्जो कौन थी? तो रज्जो कौन थी? उत्तर है रज्जो बदलू की बेटी थी। जो लाख की चूड़ियां बनाने वाला जो कारीगर था बदलू, उसकी बेटी थी रज्जो। प्रश्न तीन है, लेखक ने पाठ में अपना नाम क्या बताया है? जो लेखक है उसने पाठ में अपना नाम क्या बताया है? तो लेखक ने पाठ में अपना नाम जनार्दन बताया है। तो लेखक ने पाठ में अपना नाम जनार्दन बताया है। पांचवा क्वेश्चन है, बदलू का स्वभाव कैसा था? तो बदलू का स्वभाव बहुत सीधा था, क्योंकि लेखक ने कभी भी उसे झगड़ा नहीं देखा था। यानी कि बदलू का स्वभाव बहुत अच्छा था और लेखक ने उसे कभी झगड़ते हुए भी नहीं देखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बदलू अपना कार्य किस चीज पर बैठकर करता था? यानी कि जो बदलू था वो लाख की चूड़ियां बनाने का कार्य किस पे बैठकर करता था? उत्तर है, बदलू अपना कार्य एक मचिया पर बैठकर करता था, जो कि बहुत पुरानी थी। वो एक मचिया पर बैठकर अपना कार्य करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांव में लेखक का दोपहर का समय अधिकतर कहाँ बीतता था? तो जो गांव था उसमें लेखक का अधिकतर समय कहाँ बीतता था? तो उत्तर है, गांव में लेखक का दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता था। तो जो गांव में जो था लेखक, उसका अधिकतर समय बदलू के पास बीतता था। बदलू लेखक को क्या कहकर बुलाता था? तो बदलू जो था वो लेखक को लल्ला कहकर बुलाता था। बदलू कौन था? तो बदलू एक मनिहार था। चूड़ियां बनाना उसका पैतृक पेशा था, यानी कि पूर्वजों का काम था। और और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर चूड़ियां बनाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बदलू लेखक से क्या बातें किया करता था? तो बदलू लेखक से क्या बातें किया करता था? उत्तर है, बदलू लेखक की पढ़ाई के बारे में उससे पूछता था, कभी उस लेखक के घर के बारे में भी पूछता था और कभी यूं ही शहर के जीवन में बारे में पूछता था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रज्जो ने कौन सी लाख की चूड़ियां पहन रखी थी? तो रज्जो ने लाख की चूड़ियां पहन रखी थी, वह बदलू ने जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर बनाया था। जो लाख की चूड़ियां रज्जो ने पहन रखी थी वह उन्होंने जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बदलू ने जमींदार साहब को चूड़ियां क्यों नहीं दी थी? क्यों नहीं दी थी चूड़ियां, है ना? तो उत्तर है, बदलू ने जमींदार साहब को चूड़ियां इसलिए नहीं दी क्योंकि वह उसे सिर्फ दस आने पैसे दे रहे थे, जो उसे बहुत कम लगे।
तो फिर क्या हुआ, उसे कम लगी तो उसने लाख की चूड़ियां नहीं दी कि आप तो बस दस आने पैसे दे रहे हैं, इसलिए बदलू ने जमींदार साहब को चूड़ियां नहीं दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बदलू को गाय क्यों बेचनी पड़ी थी? तो व्यवसाय बंद होने के कारण बदलू की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं रही थी। गाय को पालना उसके लिए इतना मुश्किल हो रहा था, इसलिए उसने गाय बेच दी। चौदहवां क्वेश्चन है, बदलू लेखक की किस प्रकार खातिर किया करता था? उत्तर है, जिन दिनों बदलू की गाय के दूध होता वह सदा लेखक के लिए मलाई बचाकर रखता और आम की फसल में वह लेखक को आम खिलाता था। यानी कि जिस दिन उसकी गाय के बछड़ा होता था या फिर बछड़ी, तो वो उसे मलाई देता था और जब आम की फसल पक जाती थी तो वह उसे आम खिलाता था। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बदलू चूड़ियों को किस प्रकार बेचता था? तो बदलू कभी भी चूड़ियों को पैसों से नहीं बेचता था, उसका अभी भी तक वस्तु विनिमय का तरीका था और लोग अनाज के बदले उसे चूड़ियां ले जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, शादी विवाह के अवसर पर बदलू का क्या रवैया रहता था? तो शादी विवाह के अवसरों पर बदलू जिद पकड़ लेता था कि जीवन भर चाहे कोई उसे मुफ्त चूड़ियां ले जाए, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल लेता था। सेवनटीन क्वेश्चन है, सारे गांव में लेखक को बदलू ही सबसे अच्छा आदमी क्यों लगता था? सारे गांव में लेखक को बदलू ही इसलिए अच्छा आदमी लगता था क्योंकि वह उसे सुंदर सुंदर लाख की गोलियां दिया करता था। लेखक एक लंबी अवधि तक अपने मामा के गांव क्यों ना जा सका? तो लेखक एक लंबी अवधि तक अपने मामा के गांव इसलिए ना जा सका क्योंकि लेखक के पिता की एक दूसरे शहर में बदली हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक जब आठ दस वर्षों के बाद मामा के गांव गया तो उसने क्या परिवर्तन देखा? लेखक जब आठ दस वर्षों के बाद मामा के गांव गया तो उसने देखा कि गांव में लगभग सभी स्त्रियां कांच की चूड़ियां पहनने लगी थी। इक्कीसवें क्वेश्चन है, लेखक को अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव क्या था? तो वही चाव था कि लेखक को अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि उसे बदलू सारी रंग बिरंगी गोलियां दिया करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी स्त्री के हाथों पर कांच की चूड़ियों को देखकर बदलू की क्या प्रतिक्रिया होती थी? यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की चूड़ियां दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कुट जाता, कभी कभी तो वह दो चार बातें भी सुना देता। विवाह के अवसर पर बदलू का क्या क्या मिलता? तो विवाह के अवसर पर उसे जो चूड़े बनाए थे उसका मूल्य इतना बढ़ जाता था कि उसके लिए उसकी घरवाली को सारे वस्त्र मिलते थे, ढेरों अनाज मिलता, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती और रुपए सो मिलते सो अलग। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारी इस वीडियो को लाइक करिए और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे शेयर ज़रूर करिएगा। तो अभी के लिए यही, thank you and bye bye.